हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों SSC MTS and havaldar की vacancy जो है वो आपकी आ गई है। इसमें टोटल SSC MTS के जो पद हैं वो दस हज़ार आठ सौ अस्सी पद हैं और हवलदार के पाँच सौ उनतीस पद हैं। तो इन आपको ये टोटल मिला के लगभग ग्यारह हज़ार प्लस वैकेंसीज हैं टोटल मिला के। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि जो एग्ज़ाम पैटर्न है इसका एज कितनी चाहिए, Qualification क्या चाहिए, एग्ज़ाम सेंटर आपका कहाँ कहाँ पड़ रहा है, फ़ी कितनी लगेगी, syllabus क्या है, रिजर्वेशन क्या है, एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो क्या होगा, तो इन सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए दोस्तों आ, ले चलते हैं आपको और सीधे नोटिफिकेशन के जो मेन मेन पॉइंट है उन पे फोकस करेंगे जो आपके काम के लिए है। तो दोस्तों जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है SSC MTS का नोटिफिकेशन। इसमें आप देखेंगे तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की सबमिशन की डेट है वो 18 जनवरी जो 2023 से लेके 17 फरवरी 2023 तक रहेगी। आपकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो 17 फरवरी 2023 है, तो उसके पहले आप लोग अप्लाई कर लीजिए। और फ़ी पेमेंट जो है वो 19 तारीख को लास्ट रहेगी, 19 फरवरी को। तो इस हिसाब से आपको 17 फरवरी के पहले ही अप्लाई करके रख लेना है। आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम होगा इसका दोस्तों इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका, तो सीबीटी एग्ज़ाम आपका अप्रैल 2023 में है, ठीक है। और इसमें करेक्शन का भी एक आपको टाइम दिया जाएगा जो कि 23 फरवरी से 24 फरवरी के बीच में रहेगा। <coughs> सॉरी, तो आपका सीबीटी टेस्ट जो होगा वो अप्रैल 2023 में होगा। अब आइए चलते हैं तो टोटल यहाँ पे vacancy की बात करें दोस्तों तो 10,880 vacancy है आपकी एमटीएस की, और havaldar in C B I C and C B N में पाँच सौ उनतीस vacancy है। तो इस हिसाब से आपकी टोटल ये वैकेंसीज हैं यहाँ पे। अब आगे चलते हैं, रिजर्वेशन की बात करें तो इसमें S C, S T, O B C, E W S, ex serviceman और जो डिसेबिलिटीज पर्सन है उनको रिजर्वेशन दिया जाएगा और उसके परसेंटेज भी उसी के बेस पे फिक्स्ड हैं। नेशनलिटी आपकी जो होनी चाहिए, सिटीजनशिप, इस फॉर्म को भरने के लिए आप must be a citizen of India और अ सब्जेक्ट ऑफ नेपाल और अ सब्जेक्ट ऑफ भूटान। तो इसको इसके अकॉर्डिंग कंसिडर करेंगे तो ये मेन नहीं है। मेन अब इस पे आते हैं एज लिमिट पे। तो आपकी जो एज लिमिट होनी चाहिए वो 18 से 25 साल के अंदर में होनी चाहिए। और हवलदार के लिए एमटीएस के लिए 18 से 25 और 18 से 27 है आपका एमटीएस के लिए, सॉरी हवलदार के लिए।
जो एज रिलैक्सेशन दिया गया है एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का, पी डब्ल्यू बी डी या अनरिजर्व्ड जो हैं उनको दस साल का, P W B D O B C को तेरह साल का और एक्स सर्विसमैन को तीन साल का जो है छूट दिया गया है। ये एज में आपकी छूट हो गई। अब आगे चलते हैं, आपका जो पेपर का पैटर्न है वो भी बात करेंगे, सिलेबस की भी बात करेंगे, इसमें सब कुछ आपको डिस्क्राइब करेंगे। <clears throat> तो आपका जो एजुकेशन Qualification होना चाहिए वो मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, ठीक है। आपको टेंथ क्लास पास होना चाहिए, इसकी यही जो है Qualification है। अब इसमें अप्लाई करने का जो है, कैसे अप्लाई करना है वो दिया गया है। दूसरा <coughs> सॉरी, रही बात फ़ी पे की, तो फ़ी जो आपकी पेएबल है वो है सौ रुपये, सौ रुपये आपको पे करना है। और women candidates and candidates belonging to S C S T, persons with disabilities and ex serviceman eligible for reservation are exempted from payment of fee. इनको पेमेंट नहीं करना है, सिर्फ जनरल और ओबीसी को पेमेंट करना है और ईडब्ल्यूएस को, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं, आ, ये आपके सेंटर्स दिए गए हैं एग्जामिनेशन के, आप देख सकते हैं यहाँ पे इन सेंटर का कोड आपको डालना है। तो बिहार और उत्तर प्रदेश में ये देख लेते हैं। भागलपुर है आपका, मुजफ्फरपुर है, पटना, पूर्णिया, आगरा, बरेली, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, प्रयागराज, वाराणसी। तो इतने सेंटर आपके दिए गए हैं बिहार और यूपी में। बाकी आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग इसमें से चूज कर सकते हैं और वही सेंटर कोड आपको डालना है। आपका जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा वो तेरह लैंग्वेजों में होगा, जिनमें Hindi, English plus thirteen regional languages, तो इनमें कराया जाए। टोटल पंद्रह लैंग्वेज में आपका सीबीटी एग्जाम होगा। अब देखेंगे सीबीटी एग्जाम का पैटर्न क्या है। तो जो आपका सेशन फर्स्ट होगा उसमें न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी जो होगी वो बीस क्वेश्चन की होगी और साठ मार्क की होगी, ठीक है। मतलब पर क्वेश्चन थ्री नंबर का होगा आपका। दूसरा जो होगा वो reasoning ability and problem solving होगी, सेम बीस क्वेश्चन होंगे साठ नंबर के। इसके लिए टाइम जो आपको दिया जाएगा फोर्टी फाइव मिनट का दिया जाएगा और सिक्सटी मिनट दिया जाएगा जो जैसे जो हैंडीकैप्ड हैं या इन लोगों को दिया जाएगा, डिसेबिलिटीज कैटेगरी में जो लोग आते हैं। <coughs> तो दोस्तों आपके लिए <laughs> पैंतालीस मिनट का टाइम है इसमें। सेशन सेकंड जो होगा उसमें जनरल अवेयरनेस है, पच्चीस क्वेश्चन है पचहत्तर नंबर के, और इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन है पच्चीस क्वेश्चन पचहत्तर नंबर के। तो इसके लिए भी पैंतालीस मिनट आपके लिए दिया गया है। तो ये सीबीटी टेस्ट में आपके यही आएंगे।
syllabus आपको दे दे रखा है, कहेंगे तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, टेलीग्राम चैनल पे ये पूरी नोटिफिकेशन syllabus के साथ डाल दूंगा मैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी में आपका L C M, whole numbers, integers, H C F, decimal fraction, relationship between number, fundamental arithmetic operation and BODMAS, percentage ratio and proportion, work and time, direct and inverse proportion, averages, simple S I C I, profit loss, discount, area and perimeter of basic geometric figure, distance and time, lines and angles, ये सब है। बाकी रीजनिंग एबिलिटी में जम्बलिंग हो गया आपका, एनालॉजी हो गया, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गया, नॉन वर्बल रीजनिंग हो गया, एज कैलकुलेशन, कैलेंडर, क्लॉक, ये सब आएगा। जनरल अवेयरनेस में आपका history, geography, art and culture, civics, economics, tenth standard तक। इन्होंने ये अच्छा लिख दिया है कि टेंथ स्टैंडर्ड तक ही आपका ये पूछा जाएगा, तो आप N C E R T follow कर सकते हैं। तो इसके बुक लिस्ट भी बना दूंगा अगर आप कमेंट करेंगे तो कि कौन सी बुक आप इसके लिए सूटेबल है। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन में आप कोई भी बुक पढ़ सकते हैं। उसके बाद जो आपका एग्ज़ाम क्लियर होने के बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसको पीईटी बोलते हैं, जिसमें वॉकिंग है आपका 1600 मीटर आपको 15 मिनट में मेल के लिए है और फीमेल के लिए 1 किलोमीटर 20 मिनट में। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो है, जिसमें मेल की हाइट जो है वो एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर ली जाएगी, ठीक है, और चेस्ट लिया जाएगा आपका इक्यासी सेंटीमीटर, और फुलाने पे आपका पाँच सेंटीमीटर उससे प्लस में होना चाहिए मिनिमम। मतलब कि मिनिमम अगर आपका चेस्ट इक्यासी लिया जा रहा है तो मिनिमम फुलाने के बाद वो छियासी मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। फीमेल के लिए हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर ली गई है, ठीक है। वेट कंसिडर किया जाएगा फीमेल के उसमें तो अड़तालीस के जी वेट है आपका, ठीक है। तो ये रहा आपका नोटिफिकेशन और जा, सारी जानकारी आपको दे दी गई है इसके माध्यम से। तो दोस्तों प्लीज़ कोई डाउट है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.